हेलो डियर फ्रेंड, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल Apply Now में। दोस्तों, इस चैनल पे आपको रियल गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में बताया जाता है, तो अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि कोई भी वीडियो हम डालें तो सबसे पहले आप पे नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए बात करते हैं आज की लेटेस्ट वैकेंसी के बारे में। आज की वैकेंसी आपकी निकाली गई है राजस्थान के अंदर। राजस्थान में आपके जूनियर इंजीनियर के ऑनलाइन फॉर्म निकाले गए हैं। ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, तो आप भारत के किसी भी राज्य कस्बे में रहते हो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फॉर्म की बात करें तो इसके फॉर्म आप 21 जनवरी 2022 से भर सकते हैं, जिसके लास्ट डेट 19 फरवरी 2022 तक रखी गई है। कुल टोटल वैकेंसी की बात करें तो इसमें आपको बहुत ही अच्छी सीट 1092 सीट निकाली गई है। वहीं एग्जाम की बात करें तो इसमें आपका एग्जाम भी जल्दी मई 2022 को ले लिया जाएगा। तो अभी आपके पास अप्रॉक्स फोर से फाइव मंथ्स है, तो आप अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर सकते हैं। Application fees general, OBC, other state candidate की फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। वहीं आप एससी एसटी कैंडिडेट है तो आपसे टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ लिया जाएगा। एज की बात करें तो एज क्राइटेरिया इसमें 1 जनवरी 2023 से काउंट किया जाएगा, जिसमें minimum 18 years to maximum 40 years के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आप ओबीसी कैंडिडेट है तो ओबीसी को 3 इयर्स एंड एससी एसटी को 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें एलिजिबिलिटी और सैलरी की। तो अगर आपने बीटेक कर रखा है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आपने सिर्फ डिप्लोमा भी कर रखा है तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सैलरी भी इसमें आपको बहुत ही अच्छी 59,500 पर मंथ यानी अप्रॉक्स 60,000 पर मंथ दिया जाएगा। और भी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसमें एग्जाम पैटर्न की। वहीं सिलेक्शन की बात करें तो इसमें आपसे रिटन एग्जाम लिया जाएगा। रिटन एग्जाम आपका एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड होगा। वहीं सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के Official Website में जाके मिल जाएगा। एंड फाइनल स्टेज आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लिया जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें अप्लाई प्रोसेस की। तो सबसे पहले आपको अप्लाई के लिंक पे क्लिक करना है। अप्लाई का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टेप टू में आपको अपनी अच्छे से personal and education details fill कर लेनी है। स्टेप थ्री में आपको एग्जामिनेशन फ़ी पे करना है। एग्जामिनेशन फ़ी आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं, जैसे debit card, credit card, UPI, जिससे भी आपको ठीक लगे। फॉर्म भरने के बाद फ्रेंड्स आपको फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल लेना है, या फिर आप चाहे तो पीडीएफ भी सेव करके रख सकते हैं फॉर फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स.